हेलो स्टूडेंट्स, हमारी क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम कुछ और क्वेश्चन यहाँ पर सोल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने है, how is the process of pollination different from fertilization. यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन पूछता है कि प्लांट्स में जो एक प्रोसेस होती है जिसे Reproduce होती हैं, वो अपनी न्यू जनरेशन को Reproduce करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह बीजों को पहुंचाते हैं, वो प्रोसेस होती है पोलिनेशन। और सेकंड हमारे पास जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होती है ये मैमल्स के अंदर या फिर दूसरे जो जीव होते हैं उनके अंदर होते हैं, एनिमल टाइप के जो होते हैं, एनिमेलिया कह सकते हैं, एनिमेलिया ग्रुप में जो आते हैं, उनमें एक फीमेल जो होती हैं वो एग प्रोड्यूस करती हैं और मेल जो है वो स्पर्म प्रोड्यूस करते हैं और दोनों फिर फर्टिलाइज होते हैं कंबाइन होकर के, यानी एग जो होता है स्पर्म के कांटेक्ट में आकर के फर्टिलाइज्ड हो जाता है। ये प्रोसेस फर्टिलाइजेशन कहलाती है। और जो पोलिनेशन होती है उसमें जो पोलेंस होते हैं एंथर पर वो पहुंचते हैं स्टिग्मा तक और उस केस में फिर जो है बीज तैयार होता है। ये पोलिनेशन प्रोसेस होती है। यहाँ पर डिफरेंस पूछता है ये, तो बिल्कुल सिंपल सा है, यहाँ पर हमने एक्सप्लेन भी कर दिया कि डिफरेंस कैसे होता है। Pollination is the process of transfer of pollens from anther to stigma. जो एंथर जो प्लांट्स में जो पोर्शन होता है फीमेल रिप्रोडक्शन के लिए वो स्टिग्मा होता है और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंथर कहलाता है। एंथर पर पोलन ग्रेन्स पाए जाते हैं जो ट्रांसफ़र होते हैं स्टिग्मा तक, वहाँ पर उनसे फिर बीज बनेंगे। ये जो प्रोसेस होती है ये पोलिनेशन कहलाती है और ये कई बार अपने आप हो जाती है आ, हवा के माध्यम से, लेकिन कई बार क्या होता है दूसरे जो पोलिनेटर्स होते हैं उनकी हेल्प से ये आ, जो है क्रिएट की जाती है कंडीशन। जैसे हवा हो गई, पानी हो गया, या फिर बर्ड्स हो गए या इंसेक्ट हो गए, वो पोलन ग्रेन्स को पहुंचाते हैं आ, आ, जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है फ्लावर्स का उस तक। फर्टिलाइजेशन अदर प्रोसेस होती है, ये इनहेरेंट जो है प्रोसेस है, ये बाहर से नहीं हो सकती किसी पोलिनेटर की हेल्प से। ये हमें क्या इसको समझना पड़ेगा। Fertilization on the other hand is the fusion of female and male gametes. जो मेल और फीमेल जेमेट्स जो होते हैं उनका जो फ्यूज होना प्रोसेस जो है वो फर्टिलाइजेशन कहलाती है। It occurs inside the ovules and leads to formation of zygote. ये ओव्यूल्स के अंदर होती है और जाइगोटी वहाँ से बनता है, जो बाद में फिर एम्ब्रियो बनता है और उसके बाद फोइटस बनता है।
क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, what is the role of seminal vesicles and prostate glands. अगर आपको याद हो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ह्यूमंस के अंदर, तो कुछ आपको ग्लैंड्स बताई गई थी, हाँ, होती हैं जो लिक्विड प्रोवाइड कराती हैं स्पर्म को, जो उसे मोबिलिटी देती हैं या उसको नरिशमेंट देती हैं, और जो हार्मोनल बैलेंस हो जाता है क्रिएट उसको बैलेंस करते हैं। तो ये सारी चीज़ें इन, इनकी हेल्प से होती है, सेमिनल वेसिकल्स और प्रोस्टेट ग्लैंड्स, इनकी हेल्प से ये प्रोसेस होती है। और हमें इस चीज़ को अभी बताना है कि कैसे। The secretion from seminal vesicles and prostate glands lubricate the sperm and provide a fluid medium for easy transport of sperm. तो ये जो हमने बताया जैसे सेक्रेशन होगा यानी जो लिक्विड का एक्सक्रेशन होगा वो सेमिनल वेसिकल्स के थ्रू होगा या प्रोस्टेट ग्लैंड्स के थ्रू होगा। ये स्पर्म को लुब्रिकेंट करेंगे और जो एक मीडियम प्रोवाइड करेगा स्पर्म को, ताकि वो इजीली क्या कर सकें, मूव कर सकें। Their secretion also provide nutrition in the form of fructose, calcium and some enzyme. ये जो सेक्रेशन होता है ये न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड कराता है स्पर्म को, और किसकी फॉर्म में, फ्रक्टोज की फॉर्म में, यानी एनर्जी जो है वो चाहिए होती है इन्हें मूव करने के लिए, वो फ्रक्टोज की फॉर्म में मिलती है। कैल्शियम स्टेबिलिटी देता है और जो एंजाइम है ये बैलेंस करते हैं, आ, क्योंकि यूरिन का और स्पर्म का जो एक्सक्रीशन होगा वो एक ही मीडियम से होगा, और वहाँ पर क्या होता है कई बार यूरिन जो होता है वो मिक्स हो जाता है स्पर्म के साथ, और यूरिन क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं, तो वो क्या हो गए, बैलेंस को जो है डिस्टर्ब कर सकते हैं, और उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ एंजाइम प्रोड्यूस होते हैं यहाँ पे, और ये एंजाइम सेमिनल वेसिकल्स और प्रोस्टेट ग्लैंड्स के द्वारा ही जो है होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट है, what are the changes seen in girls at the time of puberty. जवान अवस्था में लड़कियों में क्या-क्या बदलाव आते हैं, तो ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं जो शरीर के अंदर होते हैं और कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं जो शरीर के बाहर होते हैं, यानी जिसे देखा जा सकता है, एक्सपीरियंस किया जा सकता है। जैसे पहला पॉइंट यहाँ पे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक बता रहा हूँ मैं, यानी जो बाहर से देखे जा सकते हैं, एक्सपीरियंस किए जा सकते हैं। पहला पॉइंट यहाँ पर है increase in breast size and darkening of skin of nipple present at the tips of breast. जो ब्रेस्ट साइज है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है और जो निपल्स की जो स्किन है वो भी डार्क होना स्टार्ट हो जाती है। Appearance of hair in the genital area, जो जेनिटल एरिया है यानी जनन अंग जो होते हैं उनके आसपास के एरिया पर जो हेयर जो है वो आने स्टार्ट हो जाते हैं। Appearance of hair in other area like under arms, faces, hands and legs. जो डिफरेंट पोर्शन जो होते हैं जहाँ पर अब तक कोई हेयर नहीं देखा गया था वह उन जगहों पर भी हेयर आना स्टार्ट हो जाते हैं। Increase in the size of uterus and ovary. जो यूटेरस और ओवेरी है उनका साइज भी क्या हो जाता है, इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। बिगिनिंग ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल, जो धार्मिक जो मासिक जो होता है साइकिल होता है वो भी स्टार्ट हो जाता है। More secretion of oil from skin which result in appearance of pimples. चेहरे पर पिंपल निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। इसकी वजह होती है जो स्किन में जो ऑयल है वो ज़्यादा बनने लगता है और उसकी वजह से फिर क्या होगा, जो स्किन है वो ऑयली हो जाती है और अच्छे से जो पसीना वगैरह है वो बाहर नहीं निकल पाता, ब्लॉकेज हो जाते हैं जो हेयर जो पोर्शन होते हैं स्पोर्स, और इनकी वजह से फिर वो पिंपल बनते हैं उसके ऊपर। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, how does the embryos get nourishment inside the mother's body. जो एम्ब्रियो होता है वो नरिशमेंट कैसे जो है अपने आप में क्रिएट करता है या अपना नरिशमेंट कैसे करता है मदर की बॉडी के अंदर। Embryo developed inside the mother body for about nine month. जो एम्ब्रियोज होते हैं वो नौ महीने के लिए जो है पेट में रहते हैं महिला के। Inside the uterus the other tissue surrounding the embryo developed finger like projection called villi. और जो पोर्शन होते हैं जिसको हम यूटेरस कहते हैं यानी इनर बाउंड्री है, उसके ऊपर विली स्ट्रक्चर जो है बन जाते हैं और ये विली जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं यहाँ पे। These villi are surrounded by uterine tissues and maternal maternal blood. ये टिश्यू से जो है ढके हुए होते हैं जो नरिशमेंट प्रोवाइड कराएँगे और ब्लड जो है यहाँ पे प्रेजेंट होता है। They provide a large surface area for exchange of oxygen and nutrients. जो ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत थी उनके डेवलप, अ, मतलब ट्रांसपोर्ट के लिए ये जो एरिया है जो डेवलप्ड हो गया है विलेज की हेल्प से या फिर ब्लड की हेल्प से, वो आसानी होती है वहाँ से, यानी आसानी से ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई हो सकती हैं। Also there is a special tissues called placenta. एक टिश्यू जो है स्पेशल होता है जिसे प्लेसेंटा कहा जाता है, which is embedded in the uterine wall, और जो यूटेरिन वाल के अंदर जो है प्रेजेंट होता है। The embryos receive the oxygen and nutrients from mother's blood via placenta. जो एम्ब्रियो है उसे ऑक्सीजन और जो ज़रूरी न्यूट्रिशन होते हैं वो इसी प्लेसेंटा के थ्रू मिलते हैं और ब्लड के थ्रू आप कह सकते हैं। प्लेसेंटा ब्लड से ऑक्सीजन को सप्लाई करेगा और वापस यहाँ तक पहुँचाएगा। ये काम जो है प्लेसेंटा का होता है। The waste material produced by embryo are also removed through placenta. और जो वेस्ट मटेरियल होते हैं वो भी प्लेसेंटा की हेल्प से जो है बाहर निकाले जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, if a woman is using a copper T will it help in protecting her from sexually transmitted disease. यहाँ पर इस क्वेश्चन को समझने की ज़रूरत है कि जो कॉपर टी होता है वो किस लिए यूज होता है और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो होती हैं वो कैसे ट्रांसफ़र होते हैं एक से दूसरे शख्स में। तो हम कह सकते हैं कि आ, जब डिजीज इन्फेक्टेड पर्सन जब फिजिकली कांटेक्ट में आता है किसी भी दूसरे पर्सन के, अगर वो महिला है और वो आ, मेल के जो है डायरेक्ट कांटेक्ट में आती है, फिजिकल कांटेक्ट में, तो उससे रिजल्ट में क्या होता है, उसके जो इन्फेक्टेड पार्ट हैं यानी कि सेक्सुअल जो पार्ट हैं वो कांटेक्ट में आते हैं डायरेक्ट सेक्सुअल पार्ट के, और उससे फिर ये टिश्यूज जो है वहाँ से ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं और वो दूसरे पर्सन को भी क्या कर देते हैं, इन्फेक्टेड कर देते हैं। और जो कॉपर टी है वो यूज़ की जाती है फर्टिलाइजेशन को रोकने के लिए। जो एग प्रोड्यूस होते हैं और उसके साथ अगर स्पर्म जो है मिल जाता है तो ये फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होती है, एक तरह से हम कह सकते हैं कि बच्चा बनने की प्रोसेस होती है। तो कॉपर टी इस प्रोसेस को रोकने के लिए होती है और अगर आपको ध्यान हो तो फैलोपियन ट्यूब्स जो होती हैं वो ब्लॉक करनी होती हैं ताकि एग जो है यूटेरस तक ना पहुँचे। फैलोपियन ट्यूब को जो है बंद किया जाता है कॉपर टी की हेल्प से और ये प्रोसेस होती है कॉपर टी की। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये काम करता है। अब उसके बाद हम कह सकते हैं बड़ी आसानी से हम क्वेश्चन को समझ गए हैं कि using copper T will not provide a protection from sexually transmitted disease as it does not prevent the entry of semens, it only prevent the implantation of embryos in the uterus. हम कह सकते हैं कि जो कॉपर टी है वो ट्रांसपोर्ट को बंद नहीं कर देती, आ, सिर्फ और सिर्फ एग के ट्रांसपोर्ट को बंद करती है, लेकिन जो स्पर्म है या सीमन्स है वो उनको नहीं रोकती वो, यानी जो मेल्स होंगे उनमें से जो बायोलॉजिकल पार्ट है वो बड़ी आसानी से एंटर कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है, ये multiple choice question type. Asexual reproduction take place through budding in. जो बडिंग प्रोसेस होती है ये ज़्यादातर किस, किस पोर्शन में होती हैं? ये यीस्ट वाले जो है पोर्शन में होती हैं, यानी यीस्ट जो यहाँ पर एक तरह का लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है और उसमें बडिंग प्रोसेस होती है। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, which of following is not a part of female reproductive system in human beings. अब आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देने के लिए पूरा का पूरा एक सर्किट तैयार होना चाहिए आपका, यानी डायग्राम सिस्टमेटिक वे में पता होना चाहिए कि कैसे काम करता था ये। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। ओवेरी होती है, ओवेरी यहाँ पर है, और उसके बाद यूटेरस यानी ओवेरी से जो एग्स बनेंगे वो यूटेरस तक जाते हैं, तो ये भी है इसका पार्ट। और किस की हेल्प से जाता है? फैलोपियन ट्यूब्स की हेल्प से जाता है ये एग ओवेरी से यूटेरस तक। तो फैलोपियन ट्यूब यानी डी वाला भी होगा। यहाँ पर पूछा गया नोट ए पार्ट, या तो अब यहाँ पे वास डेफरेंस जो होते हैं ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पाए जाते हैं, तो ये आंसर होगा इसका। और उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड है यहाँ पे multiple choice type. The anther contains, anther अभी अभी हमने बात की थी, एंथर में क्या होते हैं? पोलन ग्रेन्स होते हैं जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी स्टिग्मा तक जाएँगे और जो फूल है उसका जो है फर्टिलाइज पोलिनेशन होगा और वहाँ से फिर जो बीज बनेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर है, आ, ये हम कल डिस्कस करते हैं, ज़्यादा हो जाएँगे। Okay, all the best.